बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ रेस्टोरेंट स्पेशल रेसिपी जो कि है cold coffee की। घर में आप बजट में रहते हुए बहुत ही सिंपल तरीके से घर में झटपट से बना सकते हैं। तो रेसिपी वीडियो अच्छी लगे तो इसको थम्स अप ज़रूर दीजिएगा प्लीज़। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। Cold coffee बनाने के लिए सबसे पहले तो हम चॉकलेट को मेल्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पे डार्क चॉकलेट का इस्तेमाल करी हूँ जो कि है 50 ग्राम। ये जो नॉर्मल बच्चों की चॉकलेट्स आती हैं ये वही मैंने इस्तेमाल की है इस रेसिपी के लिए। ये हम डाल देंगे। इसके साथ ही हम डालेंगे इसके अंदर व्हिपिंग क्रीम तकरीबन तीन से चार टेबल स्पून और इसको हम गर्म करने के लिए रख देंगे माइक्रोवेव में थर्टी सेकेंड्स के लिए। हल्का सा इसको मेल्ट करना है हमने व्हिपिंग क्रीम के साथ। तो चॉकलेट और क्रीम को मैंने थर्टी सेकेंड्स के लिए माइक्रोवेव में रख दिया था। तो ये मेल्ट हो चुकी है, इसको वेल कंबाइन कर लेंगे, अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब ये जो तैयार की हुई हमारी चॉकलेट है ना, इसको हम डालेंगे ग्लासेस के अंदर। तो ये मेरे पास डीप वाले ग्लासेस हैं। अब मैंने यहाँ पे चॉकलेट को फिल कर लिया था पाइपिंग बैग में, ताकि इस तरह से ग्लासेस में डालना इजी हो जाए। और ये होता है कि इस तरह से बाहर ना चॉकलेट गिरती नहीं है। तो यहाँ पे हमने देखें इस तरह से डाल दी है चॉकलेट को ग्लासेस के अंदर। अब हम इस मिक्सचर को जो है डाल के फ्रिज में रख देंगे ग्लासेस को, ताकि चॉकलेट जो है वो थोड़ी सी सेट हो जाए। आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप में मैंने यहाँ पे एक खुला बॉल ले लिया है जिसमें हम वन थर्ड कप चीनी डालेंगे और अब डालेंगे हम इसके अंदर कॉफ़ी जो कि जाएगी instant coffee two tablespoon. तो ये लेवल करके मैं मेजरिंग कप का और मेजरिंग स्पून का इस्तेमाल कर रही हूँ इस रेसिपी के लिए। आप कोई भी कप सेट कर सकते हैं और स्पून मेजरिंग के लिए, ठीक है जी। अब इसके अंदर हम शामिल करेंगे तकरीबन फोर टेबल स्पून के करीब पानी। अब इन तीनों चीज़ों को हम बीट करेंगे। तो मैं यहाँ पे इलेक्ट्रिक Beater का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पे फुल स्पीड पे इन तीनों चीज़ों को बीट करना स्टार्ट कर देंगे। तो यहाँ पे हमारा ये मिक्सचर जो है बिल्कुल फ्रॉथी टेक्सचर में आना चाहिए, बिल्कुल फोमी टेक्सचर चाहिए हमें। तो इसको लगातार चलाते जाएंगे हम और इसको बीट करते जाएंगे। तो देखें कॉफ़ी जो है वो स्लाइटली कलर में चेंज हो चुकी है। इसको मज़ीद हम बीट करते जाएंगे। Cold coffee बाज़ार में काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होती है, बट बजट में रहते हुए आप इस रेसिपी को घर में बना सकते हैं। और ये जो मिक्सचर हम तैयार कर रहे हैं इसको आप एयर टाइट बॉक्स में आराम से भर के रख सकते हैं। तो यहाँ पे अभी मैंने Beater को इसलिए रोका है कि साइडों के ये जो एजेस है ना, इसको हम थोड़ा सा स्क्रेप करेंगे, क्योंकि इसमें जो चीनी है ना वो हमारी वेल कंबाइन होनी चाहिए। अब हम इसको मज़ीद बीट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको इतना बीट कर लिया है कि इसका जो टेक्सचर है ना वो बिल्कुल लाइट से पेल कलर में आ चुका है। इस स्टेज पे इसको बंद करेंगे और यहाँ पे हम इसको निकालेंगे एक बोल के अंदर। अब यहाँ पे आपकी अपनी मर्ज़ी है जितना इसको इस्तेमाल करना चाहें, जितना आप कप में बनाना चाहें उस हिसाब से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और एयर टाइट बॉक्स को बंद करके आप फ्रिज में एक हफ़्ते के लिए रख सकते हैं। अब आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप में मैंने ये जो ग्लास को रखा था फ्रिज के अंदर, ये देखें हमारी जो चॉकलेट है ना ये अच्छे से सेट हो चुकी है। तो यहाँ पे हमने चार ग्लास ले लिए हैं और इसमें हम पहले तो थोड़ी सी बर्फ़ डालेंगे और इसके अंदर हम डालेंगे तकरीबन टू टेबल स्पून के करीब इस तैयार की हुई कॉफ़ी के मिक्सचर को।
तो यहाँ पे मैंने हर ग्लास के अंदर तकरीबन टू टेबल स्पून इस कॉफ़ी के मिक्सचर को डाल दिया है। अब इसमें हम डालेंगे ठंडा दूध। तो यहाँ पे जितना ग्लास है उस हिसाब से आप इसमें दूध डालिएगा और दूध डालने के बाद बस हम इसको हल्के से मिक्स कर लेंगे। तो देखें, बाज़ार की तरह बिल्कुल घर में आप आसानी से इस रेसिपी को बना सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। और अब हम इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर लेंगे ग्रेट की हुई चॉकलेट के साथ। ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को और इसका फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा कि रेसिपी कैसी बनी। रेसिपी को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए प्लीज़। और कहाँ कहाँ से आप लोगों ने मेरी इस रेसिपी को अभी वॉच किया है प्रेफरेंस कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। फिर मुलाकात होती है एक और नई रेसिपी वीडियो के साथ। जब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।